जिला पुलिस ने नशे के किलाब चलाए अभियान में नशा कारोबारियों पर करेवाई की है अभियान के तहट तीज दिन में जहां NDPS Act के 35 मामले और Excise के 70 मामले पुलिस ने पकड़ी है यही नहीं चनिक शेतर में पुलिस ने अभियान के तहट चापे हमारी कर 1000 लीटर अवैज शराब नस्ट की है जिला कांगरा पुलिस ने नशे के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान में नशा कारोबारियों पर नकेल कसने में कामया भी हासिल की है अभियान के तहट 30 दिन में जहां NDPS Act के तहट 35 मामले और एकसाइल के 70 मामले पुलिस ने पकड़े हैं वहीं चनिक शेतर में पुलिस ने अभियान के तहट चापा मारी कर 1000 लीटर अवैल शराब को भी नस्ट किया है आपको बता दें कि परदेश सरकार की पहल पर कांगडा जिला पुलिस ने 15 नवंबर से 15 दिसमबर तक जिले में नशे के खिलाफ प्रभावी अभियान चलाया था जिसमें जहां स्कूलों, कॉल्जों, युद कलबों और पंचायतों में जाकर लोगों को नशे के खिलाफ जागरू किया गया। जिला पुलिस का कहना है कि भविश्य में भी पुलिस नशे के खिलाफ अपनी मोहीम जारी रखेगी। स्टेट गर्णनेंट का इनिशेटिव था जो पंदरा नवेंबर से पंदरा जिसमबर तक था अगेंस्ट ड्रग्स जिसमें अवेरनेस केमपेंज पे भी फोकस था और डिटेक्शन के ओपर भी फोकस था तो इसमें जिला पुलिस ने बहुत फ्रंट्स के ओपर काम किया है स्कूल्स में, कॉलेजीज में, यूथ कलब्स में, पंचायतों में जाकर के लोगों को नशे के दुश्परभवों के बारे में बताया, उन्हें नशे से दूर रहने के बारे में बताया, क्योंकि हमारा मेन प्ज़ेक्टिव इसमें था कि जो डिमांड साइड है, जहां से बच्चे इसकी चपेट में आ रहे हैं और डिमांड ड्रक्ष की बढ़ रही है उसको अवेरनेस के माध्यम से हम कम करने की कोशिश करें तो उसमें काफी अच्छा कैमपेन एक महिना चला है और डिटेक्शन की और भी इसमें इस समय में फोकस हमने बढ़ाया तो लगभख 35 के करीब जो केसिस हैं पूरे जिले में हमने इन 30 दिनों में अंडिपीएस एक्ट के तहत रिजिस्टर किये हैं एक्साइज एक्ट के तहत उससे भी ज्यादा काफी मात्रा में लगभख 50-60 या 70 केसिस हमने लगभख किये हैं चन्नी में भी हमने रेड करके काफी मात्रा में ल